I am Neha. आज करेंगे हम class 11 microeconomics एंड आज का हमारा टॉपिक है difference between perfect competition and monopoly. So इन दोनों के बीच का डिफरेंस करने वाले हैं। एंड गाइस अगर notes चाहिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ये notes डाउनलोड कर सकते हैं आप। तो देखो सबसे पहले क्या लिखा हुआ है परफेक्ट कंपटीशन के अंदर, नंबर ऑफ सेलर्स, यानी सेलर्स कितने होते हैं जो कि सामान बेचते हैं। सो, बहुत ही सारे सेलर्स होते हैं आपके परफेक्ट कंपटीशन में। जैसे कि मैंने पिछली वीडियोस में टूथपेस्ट का एग्जांपल दिया था कि टूथपेस्ट के बहुत सारे ब्रांड्स अवेलेबल हैं market में, जैसे कोलगेट, पेप्सोडेंट, बबूल, ऐसे बहुत सारे फर्म्स अवेलेबल होते हैं परफेक्ट कंपटीशन में। लेकिन अगर बात करें हम monopoly की तो यहाँ सिंगल सेलर होता है, यानी एक ही सेलर होता है। जैसे कि इंडियन रेलवेज़ है तो इंडिया में रेल जो है सिर्फ रेलवेज़ की ही चल रही है, वही सर्विसेज अपनी प्रोवाइड कराते हैं और कोई भी रेल अवेलेबल नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है नेचर ऑफ प्रोडक्ट। प्रोडक्ट किस टाइप के बिकते हैं परफेक्ट कंपटीशन में। सो परफेक्ट कंपटीशन में जितने भी प्रोडक्ट्स होते हैं वो सारे होमोजीनियस होते हैं। होमोजीनियस शब्द का क्या मतलब है कि सारे प्रोडक्ट्स आइडेंटिकल होंगे, यानी सेम होंगे देखने में। जैसे कि अगर हमें पानी पीना है तो पानी की अगर कोई सी वाटर ले लो यार, पानी तो सारे एक जैसे होते हैं ना, प्यास बुझाते हैं, उनका कोई टेस्ट तो होता नहीं। सो ये परफेक्ट कंपटीशन के एग्जाम्पल है। लेकिन अगर बात की जाए monopoly की तो यहाँ क्लोज सब्सटीट्यूट अवेलेबल नहीं है, यानी कोई ऐसा प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं है जो उससे मिलता जुलता है। जैसे कि अगर हमें ट्रेन से, अ, दिल्ली से मुंबई जाना है तो इंडियन रेलवेज़ की ही ट्रेन से जाना पड़ेगा और कोई किसी कंपनी की ट्रेन या किसी कंट्री की ट्रेन वहाँ नहीं चल रही है हमारे देश में। नेक्स्ट है एंट्री एंड एग्जिट, यानी परफेक्ट कंपटीशन की बात की जाए तो freedom of entry and exit है, यानी कोई भी फर्म चाहे तो आके अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकती है और एग्जिट मतलब अगर कोई फर्म को लॉस हो रहा है तो वो अपना फर्म बंद करके जा सकती है, उसकी इच्छा है, चाहे बिजनेस स्टार्ट करो चाहे बिजनेस बंद करो। अब जैसे कि बहुत सारी फर्म्स हैं, अब चाहे पेप्सोडेंट अपना बिजनेस बंद कर दे, अ, चाहे कोलगेट, क्या फ़र्क पड़ता है यार, जब मर्जी कोई नई फर्म आ जाए, जब मर्जी कोई फर्म चली जाए। एग्जाम्पल यहाँ पे देखो क्या है, restriction on entry and exit. Monopoly की बात हो रही है यहाँ पे, तो monopoly में जो है ऐसे ही कोई आसानी से एकदम एंट्री नहीं कर सकता है और ना ही कोई एग्जिट कर सकता है। अब इंडियन रेलवेज़, अ, की रातों रात सोचे कि नहीं हम अपना ट्रेन बंद कर देते हैं, नहीं मज़ा आ रहा है यार, कुछ और काम करते हैं, ऐसे थोड़ा रातों रात बंद कर दे कि भाई इतनी सारी जनता परेशान हो जाएगी, एग्जिट नहीं कर सकती है। या फिर अगर एंट्री की बात करें, एंट्री में कोई और कंपनी आती है अपनी ट्रेन चलाती है तो इंडियन रेलवेज अलाउ थोड़ा कर देगी चलो भाई हम तुम्हें ज़मीन दे रहे हैं, जाओ जितनी मर्जी ट्रेनें चलाओ, जिस मर्जी घर के ऊपर से लेके जाओ, ऐसा थोड़ा ना होता है। तो यहाँ पे monopoly में कुछ कंडीशंस होती है, कुछ बैरियर्स होते हैं जिसकी वजह से एंट्री और एग्जिट करना बहुत ज़्यादा ही मुश्किल, नामुम-, नामुमकिन जैसा होता है।
नेक्स्ट है प्राइस की बात करते हैं। तो यहाँ पे क्या है, firm is a price taker. Price taker शब्द का मतलब क्या है, जो भी प्राइस अवेलेबल है market में उसको आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो फर्म को वही प्राइस एक्सेप्ट करना पड़ेगा जो market में चल रहा है। अगर एक पानी की बॉटल सौ रुपये की बिक्री है तो हमें सौ में ही बेचनी पड़ेगी, ऊपर नीचे हम नहीं कर सकते। क्यों, रीज़न क्या है, हम कम क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि बाय चांस अगर हमने प्राइस बढ़ा दिया तो हमारे सारे कस्टमर्स वहाँ से चले जाएंगे, और प्राइस कम भी कर दिया तो सारी फर्म्स अपना प्राइस कम कर देगी, है ना। तो फिर भी घाटा तो आपको ही है यार। <laughs> जहाँ आप सौ रुपये में बेच रहे थे, अगर आप पचानवे कर दोगे और सारी फर्म्स अपना प्राइस पचानवे कर देगी तो पाँच पाँच रुपये का घाटा सबको ही हो जाएगा, है ना। सो प्राइस कौन डिसाइड करता है? इंडस्ट्री। इंडस्ट्री यानी सारी फर्म्स मिलके एक प्राइस डिसाइड करती हैं, उसी को रखा जाता है। लेकिन मोनोपोलिस्ट के केस में क्या है, वो प्राइस मेकर होती है। प्राइस मेकर क्यों होती है? क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक सेलर होता है, एक ही फर्म होती है और वही इंडस्ट्री होती है, वही फर्म होती है, दोनों एक ही होते हैं। उसकी मर्ज़ी है वो प्राइस कम करे या ज़्यादा। अब इंडियन रेलवेज़ की मर्ज़ी है, पच्चीस रुपये की टिकट को वो तीस की भी कर सकती है, पच्चीस रुपये की टिकट को वो बीस की भी कर सकती है, कोई रोकने वाला नहीं, कोई टोकने वाला नहीं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है लैक ऑफ नॉलेज। सो यहाँ पे क्या है, परफेक्ट कंपटीशन में buyers and sellers have perfect knowledge about the market. भाई बायर को भी सेलर को भी पूरी नॉलेज है। अब हम market में जाते हैं, हम कोई सर्फ खरीदते हैं तो हमें पता है भाई ये सर्फ महंगा है, ये सर्फ सस्ता है, या ये टूथपेस्ट महंगी है, ये टूथपेस्ट सस्ती है, हमें काफ़ी नॉलेज होती है, ठीक है। लेकिन हम अगर बात करें monopoly की, तो बायर्स और सेलर्स को परफेक्ट नॉलेज नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे एक ही प्रोडक्ट है यार और वही हमें ख़रीदना है। हम इतना ज्ञान का क्या करेंगे। अब इंडियन रेलवेज चाहे कोई सी भी टिकट कितने की भी दे, अपने को तो ख़रीदनी पड़ेगी ना, हमें तो जाना है तो जाना है और कोई ऑप्शन ही अवेलेबल नहीं है, तो इतनी नॉलेज का क्या करेंगे हम, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है डिग्री ऑफ कंपटीशन, यानी कंपटीशन कितना होता है। अगर हम परफेक्ट कंपटीशन की बात करें तो यहाँ स्ट्रॉन्ग कंपटीशन होता है। भाई स्ट्रॉन्ग कंपटीशन क्यों होता है? क्योंकि इतनी सारी फर्म्स है यार, जैसे कि टूथपेस्ट सात आठ दस तरह की टूथपेस्ट आती होगी और इतनी सारी फर्म्स है तो कंपटीशन तो होगा ही। अगर हम monopoly की बात करें तो यहाँ कंपटीशन नहीं होता है। कंपटीशन कहाँ से आएगा? सेलर तो सिंगल है ना। अब इंडियन रेलवेज किसके किसके साथ कंपटीशन करेगी भाई? किसी के साथ नहीं, वो अकेली है, राजा है। चलो नेक्स्ट है डिमांड कर्व। डिमांड कर्व यहाँ पे क्या है? परफेक्टली इलास्टिक। परफेक्टली इलास्टिक क्यों है, इसका रीज़न क्या है? क्योंकि प्राइस हमेशा सेम रहता है भाई, चाहे कम आउटपुट बेचो चाहे ज़्यादा आउटपुट बेचो बेचो प्राइस तो वही रहेगा। क्यों? क्योंकि प्राइस इंडस्ट्री ने डिसाइड किया है और वो प्राइस हमको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा, अपने पास कोई और ऑप्शन ही नहीं है यार। प्राइस अपनी मर्ज़ी से हम बढ़ा ही नहीं सकते। अगर हमने प्राइस बढ़ा दिया तो हमारे सारे कस्टमर्स तो हमें जय राम जी की बोल के चले जाएंगे। नेक्स्ट है monopoly में स्लोप्स डाउनवर्ड है प्राइस। इसका क्या मतलब है? प्राइस नहीं, डिमांड कर्व स्लोप्स डाउनवर्ड मतलब नीचे की तरफ जाता है। ऐसा क्यों जाता है नीचे की तरफ? क्योंकि अगर हमें ज़्यादा आउटपुट बेचना है तो हमें प्राइस कम करना पड़ेगा।
एक ही सेलर है, ठीक है, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, हमें वही प्रोडक्ट खरीदना पड़ रहा है, लेकिन अगर वो सेलर प्राइस कम कर दे तो हमें खुशी होगी, हम थोड़ा ज़्यादा प्रोडक्ट खरीद लेंगे, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है सेलिंग कॉस्ट। सेलिंग कॉस्ट का मतलब क्या होता है, जो प्रोडक्ट बेचने के लिए हम जो एडवर्टीज़मेंट वगैरह करते हैं, प्रमोशनल एक्टिविटीज़ करते हैं, वो सभी चीज़ें सेलिंग कॉस्ट में आती हैं। यानी जो मार्केटिंग एक्टिविटीज़ बेसिकली हम पैसा खर्च करते हैं प्रोडक्ट बेचने के लिए या अपने प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन हमारे कस्टमर्स तक पहुंचाने के लिए जो पैसा खर्च करते हैं वो सेलिंग कॉस्ट में आता है। सो, यहाँ पे सेलिंग कॉस्ट नहीं होती है क्योंकि बायर्स और नॉलेज दोनों के पास परफेक्ट नॉलेज है, उन सबको पूरा ज्ञान है। बायर को पता है ये प्रोडक्ट market में इतने का अवेलेबल है और मुझे यही ख़रीदना है, ठीक है। लेकिन monopoly के केस में क्या है, यहाँ सेलिंग कॉस्ट की जाती है, पैसे खर्चे जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे किसी को भी परफेक्ट नॉलेज नहीं है, कोई नॉलेज नहीं है, इसलिए इन्फॉर्मेशन के पर्पज़ से कि हम अपने प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन कस्टमर्स तक पहुँचाए, इसके लिए हम सेलिंग कॉस्ट करते हैं। नेक्स्ट है कंट्रोल ओवर प्राइस। सो हमारा प्राइस पे कितना कंट्रोल होता है, क्या हम प्राइस को कम ज़्यादा कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। So sellers do not have control over price. यहाँ पे प्राइस को परफेक्ट competition की अगर बात करी जाए तो सेलर जो है ना प्राइस को कम कर सकते हैं ना ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर प्राइस को हम ज़्यादा करेंगे तो हमारे कस्टमर्स हमें छोड़ के चल जाएंगे, प्राइस को कम करेंगे तो सारी ही फर्म्स अपना प्राइस कम कर देगी, फिर वापस हम उसी स्टेज पे आ जाएंगे, है ना। लेकिन monopoly की बात करें तो यहाँ सेलर्स का पूरा कंट्रोल होता है प्राइस के ऊपर। ये मन चाहे तो प्राइस बढ़ा सकती है, मन चाहे तो प्राइस कम कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये अकेला सेलर है भाई, इसकी चलती है और जिसकी चलती है वह तो उसकी चलती है भाई, कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं टोक सकता, ठीक है। इसी वीडियो ख़त्म।